हेलो गाइस, मेरा नाम है आकाश और आप देख रहे हैं त्यागी जी टेक्निकल। तो गाइस, इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि आप Wordpress में पेजेस कैसे बना सकते हैं। तो किस तरीके से पेजेस बनाते हैं, जैसे अबाउट अस पेज हो गया या कोई भी पेज है वो किस तरीके से बनाते हैं, मैं इस वीडियो में फुल डिटेल्स में आपको बताने वाला हूँ। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं।
तो गाइस, सबसे पहले मैं इसमें लॉगिन कर लूँगा अपने, ये मेरा ब्लॉग है, इसमें मैं पेज ऐड करना चाहता हूँ। तो मैं आपको दिखाऊंगा कि Wordpress ब्लॉग में पेज कैसे ऐड करते हैं। सबसे पहले मैं इसमें लॉगिन कर लूँगा। लॉगिन करने के बाद देखिए यहाँ पे ऑप्शन आएगा, ये सारा डैशबोर्ड मेरा ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे ऑप्शन आएगा पेजेस का, इधर जाऊँगा, यहाँ पर ऐड न्यू पे क्लिक करूँगा। ऐड न्यू पे क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पे ये ऑप्शन आ जाएगा ऐड टाइटल, पेज का टाइटल जो भी है, और यहाँ पे पेज का जो कंटेंट है वो लिख सकते हैं। तो मैं अबाउट अस पेज जो है ऐड करने वाला हूँ। अबाउट लिख लिया मैंने यहाँ पर, ठीक है। अब मैं यहाँ पे नीचे बाकी डिटेल्स लिख देता हूँ अबाउट अस पेज की। जैसे मैं यहाँ पे लिख देता हूँ त्यागी, देखिए मैंने ये थोड़ा सा इसमें लिख दिया है यहाँ पर, ठीक है। अब इसमें एक इमेज भी मैं ऐड कर देता हूँ। तो मैं जैसे यहाँ पे ऐड कर देता हूँ एक इमेज। देखिए मैंने जैसे ये एक इमेज भी ऐड कर दी है, ठीक है। इसको ऐड करने के बाद मैं यहाँ पे साइड में पब्लिश का बटन है, एक बार इसको चेक कर लूँगा। इमेज भी मैंने ऐड कर दी है। इसको मैं बीच में लाना चाहूँ तो बीच में लेके आ सकता हूँ, मैं बीच में नहीं ला रहा हूँ, ठीक है। इसको बोल्ड करना चाहूँ तो यहाँ से बोल्ड कर सकता हूँ, ठीक है। और यूट्यूब चैनल है, जैसे इसको मुझे लिंक करना है मेरे यूट्यूब चैनल से, तो यहाँ पे इंसर्ट लिंक पे क्लिक करूँगा। इंसर्ट लिंक पे क्लिक करने के बाद मैं अपना यूट्यूब चैनल का जो लिंक है वो यहाँ पे पेस्ट कर दूँगा, उसको यहाँ से कनेक्ट कर दूँगा। तो देखिए इससे मेरा यूट्यूब चैनल का लिंक जो है कनेक्ट हो गया। अब मैं यहाँ पे चेक करके देखता हूँ फॉर एग्जांपल, तो देखिए ये मेरा यूट्यूब चैनल ओपन हो गया है। तो इस तरीके से आप जो है ये पेज पर सारा कंटेंट का एडिट कर सकते हैं। अब मैं यहाँ पे पब्लिश पे क्लिक करूँगा। अब व्यू पेज पे मैं क्लिक करूँगा तो देखिए ये मेरा पेज जो है ऐड हो गया है। इसी तरीके से हम और पेज भी ऐड कर सकते हैं। इसमें ऊपर भी ऑप्शन आता है न्यू पे, तो यहाँ पे हम पेज पर क्लिक कर लेंगे और यहाँ पे हम जैसे एक नया पेज और बना देते हैं डील्स का। तो मैं यहाँ पे डील्स का कुछ पेज बना देता हूँ। देखिए इस तरीके से मैंने कुछ कंटेंट डाला है इसमें। और अगर हम इसको देखना चाहते हैं ये कैसा दिखता है फ्रंट एंड पे, तो हम यहाँ पे प्रीव्यू पे क्लिक कर देंगे। तो हमें ये जो पेज है वो ऐसा देखना चाहता है। यहाँ पे ज़्यादा स्पेस आ रही है तो हम इसको ठीक कर सकते हैं वापस यहाँ पे।
ठीक है, फिर से हम प्रीव्यू करेंगे तो देखिए ये स्पेस कम हो गया। तो इसलिए हम प्रीव्यू करके देखते हैं पहले से पेज को कि हमारा फ्रंट एंड पे कैसे शो कर रहा है। इसके बाद हम इसको पब्लिश कर देंगे। देखिए तो इस तरीके से ये पेज भी हमारा बन गया। इसके बाद हम एक पेज और बना लेते हैं यहाँ पे कॉन्टैक्ट। तो मैं यहाँ पे ये लिख देता हूँ, यहाँ पे एक इमेज भी मैं ऐड कर देता हूँ। देखिए मैंने इमेज ऐड कर दी है। इसको मैं एक बार चेक कर लेता हूँ प्रीव्यू करके कैसा दिख रहा है। इस तरीके का ये पेज दिख रहा है, ठीक है। तो मैं अब इसको पब्लिश कर देता हूँ। तो इस तरीके से गाइज हम जो है पेज बना सकते हैं। कॉन्टैक्ट पेज में कॉन्टैक्ट फॉर्म भी होता है, तो मैं उसको किसी दूसरी वीडियो में बताऊंगा कि आप कॉन्टैक्ट पेज में कैसे कॉन्टैक्ट फॉर्म ऐड करते हैं, ठीक है। तो आई होप आपको पेजेस बनाने आ गए होंगे। तो नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि मेन्यूज़ कैसे बनाते हैं, ठीक है। जैसे ये मेन्यूज़ हैं तो ये कैसे बनाते हैं, कैसे इसको सेट करते हैं, नेक्स्ट वीडियो में आपको ये बताने वाला हूँ। तो आई होप ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, और आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।